हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Pharma MCQ में। तो देखिए कुछ इंपॉर्टेंट MCQs इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। और देखिए ये MCQs जो हैं जो हमारे जो है pharmacology के जो MCQs हैं इस वीडियो में मैं आप लोगों को लेके आई हूँ। इसके जो 120 तक क्वेश्चंस हैं वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। ओके, तो वो जो MCQs आपको pharmacology की जो प्लेलिस्ट बनी हुई है ना वहाँ से मिल जाएंगे, वहाँ से आप लोग देख लेना। ओके, तो ये MCQs जो हैं आपके जो अपकमिंग फार्मा कॉम्पिटिटिव जितने भी एग्जाम्स रहने वाले हैं, जैसे एमपी में फार्मासिस्ट का एग्जाम है 17 जून को, बाकी हरियाणा में भी फार्मासिस्ट का एग्जाम है, उड़ीसा में भी आपकी वैकेंसी का नोटिफिकेशन आने वाला है। और देखिए अभी डिफरेंट डिफरेंट आपकी बहुत सी वैकेंसीज आ रही हैं और बहुत सी आपके एग्जाम्स होने हैं। तो ये MCQs आपके जितने भी अपकमिंग फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो किसी भी फार्मा एग्जाम्स के प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। ओके, क्वेश्चन है देखिए, which of the following class of compounds stimulate release of insulin from pancreatic beta cells. Okay, तो देखिए पैंक्रियाटिक बीटा सेल्स जो इंसुलिन का जो रिलीज है ना उसको कौन सी क्लास स्टिमुलेट करती है। तो देखिए जो आपके ओरल हाइपोग्लाइसेमिक्स आप लोग पढ़ते हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्लास आती है, उसमें ये बाइगोनाइड, सल्फा ग्लूकोसाइडेज इनहिबिटर, सल्फोनाइलयूरियाज है ना। तो आपको मैकेनिज्म पूछा है कि ये जो मैकेनिज्म है कि जो पैंक्रियाटिक बीटा सेल्स जो इंसुलिन का रिलीज है उसको स्टिमुलेट करता है, कौन सी क्लास करती है। देखिए दो क्लास होती हैं, एक तो आपके मैग्लिटिनाइड डेरिवेटिव होते हैं, मैग्लिटिनाइड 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 डेरिवेटिव में आपका रैपाग्लिनाइड और, और नाटेग्लिनाइड आता है। ओके, और एक आपके सल्फोनाइल यूरियाज आते हैं। सल्फोनाइल यूरियाज में आपके एक तो टोलब्यूटामाइड और क्लोरप्रोपामाइड आते हैं, और एक में आपके जो फर्स्ट जनरेशन वाले होते हैं ना टोलब्यूटामाइड और क्लोरप्रोपामाइड, तो फर्स्ट जनरेशन सल्फोनाइल यूरियाज होते हैं। और सेकंड जनरेशन में आपके ग्लिबनक्लेमाइड्स और ग्लाइब्यूराइड भी बोलते हैं, ग्लिक्लेजाइड, ग्लिपिजाइड, ग्लिमेपिराइड, ये सारी ड्रग्स आती हैं। तो ये आपके सल्फोनाइल यूरियाज होते हैं, ये भी क्या करते हैं इंसुलिन का रिलीज स्टिमुलेट कराते हैं। तो दो क्लास हो गई, सल्फोनाइल यूरियाज हो गए और एक आपका मैग्लिटिनाइड डेरिवेटिव हो गया। अभी ऑप्शन में देखिए कौन सी क्लास दी हुई है आपको, तो आपको सल्फोनाइल यूरियाज दिए हुए हैं, आपका आंसर ऑप्शन सी राइट हो गया। ओके, बाकी अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनहिबिटर में आता है वोग्लीबायोज, मिग्लिटोल, एकार्बोज आता है, है ना। बाइगोनाइड से मेटफॉर्मिन आ जाएगा। ओके, और एक थायाजोलिडिन डायोन्स होते हैं, उसमें रोसिग्लिटाजोन एंड पायोग्लिटाजोन्स आते हैं। तो ये आपके डिफरेंट डिफरेंट जो आपके सल्फोनाइल यूरियाज हैं वो हैं। तो आपका आंसर क्लियर हो गया। आप जो मतलब कि ओरल हाइपोग्लाइसीमिया का क्लासिफिकेशन मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया और आपका जो है आंसर आपको क्लियर हो गया, sulphonyl ureas. Okay, next question देखिए, और यही लिखा हुआ है इसमें रैपाग्लिनाइड और नेटाग्लिनाइड जो होती है ना, ये आ, कह रहे हैं कि सल्फोनाइल यूरिया मोइटीन में नहीं होती, बट फिर भी क्या करते हैं सल्फोनाइल जो इंसुलिन का जो रिलीज होता है उसका सिक्रेशन जो होता है वो आ, कराते हैं, स्टिमुलेट कराते हैं। Okay, next which of the following is the antidote पूछा है मॉर्फिन। मॉर्फिन की पॉइजनिंग में कौन सी ड्रग देंगे, एंटीडोट मॉर्फिन का पूछा है। देखिए प्योर ओपियोड एंटागनिस्ट आपके जो प्योर ओपियोड एंटागनिस्ट जो हम पढ़ते हैं ना ओपियोड एंटागनिस्ट, उसमें कौन कौन सी ड्रग आती है। एक तो आता है नाल्ट्रिक्सोन, नाल्ट्रिक्सोन नाल्ट्रिक्सोन, एक होता है नेलोक्सोन, नैलोक्सोन और एक आता है नैलमीफिन, नैलमीफिन। ओके, तो अभी देखिए ऑप्शन में कौन सी दी है, कोडीन, पैथिडीन, डाइस्टाइल मॉर्फिन है, नैलोक्सोन। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी हो जाएगा, नैलोक्सोन जो है ये एंटीडोट होता है मॉर्फिन का। ओके, और बाकी देखिए डाइस्टाइल मॉर्फिन जो होता है ये हीरोइन होता है। ओके, नेक्स्ट है which of the following is not an opioid receptor में देखिए आपका माइक्रो आता है, कप्पा आता है, डेल्टा आता है। ओके, ये तीनों आपके ओपियोइड रिसेप्टर्स होते हैं, ध्यान रखना है। तो इसमें देखिए ऑप्शन बी में बीटा रिसेप्टर्स नहीं होते इनमें। ओके, तो यही पूछा था कौन सा नहीं है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, quinidine act as anti arrhythmic drug by. देखिए क्विनिडीन क्या है, एंटी अरिथमिक ड्रग है, बिल्कुल सही बात है। क्लास वन ए एंटी अरिथमिक्स जो होते हैं उसमें आपका क्यूपीडी से याद रखते हैं हम लोग, क्विनिडीन, प्रोकेनामाइड और एक होता है डाई आइसोपायरामाइड आता है, है ना। देखिए तो क्विनिडीन क्या है, क्लास वन एंटी अरिथमिक में आती है, क्लास वन ए में आती है। तो क्लास वन में आपके सोडियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं। ऑप्शन में देखिए आपको कैल्शियम चैनल ब्लॉकर दिया है जो क्लास फोर एंटी अरिथमिक में आते हैं, beta blocker class two anti arrhythmics में आते हैं, सोडियम चैनल ब्लॉकर जो क्लास वन में आते हैं। Answer is option C, sodium channel blocker. बाकी बची क्या क्लास थ्री जिसमें आपके पोटाशियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं। पोटाशियम चैनल ब्लॉकर में एमियोडेरोन, ब्रिटाइलियम, आइब्यूटिलाइड और डोफिटिलाइड, ये चार ड्रग आती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है डोपामिन रिसेप्टर एगोनिस्ट कहाँ से क्वेश्चन है, पहले तो ये देखिए क्वेश्चन है आपका एंटी पार्किंसंस ड्रग का class, anti park anti Parkinson's anti Parkinson's drug का जो क्लासिफिकेशन है ना वहाँ से ड्रग जो है क्वेश्चन है। ओके, तो देखिए डोपामिन रिसेप्टर एगोनिस्ट में आपका आता है ब्रोमोक्रिप्टिन आता है, रोपिरिनोल आता है, प्रेमीपिक्सोल आता है। ये आपके डोपामिन रिसेप्टर एगोनिस्ट होते हैं। जब आप एंटी पार्किंसंस ड्रग का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो उसमें आप पढ़ते हैं तो आपको ऑप्शंस में रोपिरिनोल दिया है, आंसर इज ऑप्शन ए। बाकी और ड्रग देख लीजिए, टोल कैपोन किस में आता है, टोल कैपोन और एंटाकैपोन दो ड्रग हम लोग पढ़ते हैं, तो ये आपके कॉम्ट इनिबिटर होते हैं। कैटिकोल ओ मिथाइल ट्रांसफरेज जो है कॉम्ट इनिबिटर में टोल कैपोन एंड एंटाकैपोन आता है। सिलिजिलिन क्या होता है, MAO monoamine oxidase B, MAO B inhibitor में आपका सिलिजिलिन आता है। एमेंटाडीन जो है ऐसी ड्रग होती है जो एंटीवायरल भी होती है और उसको पार्किंसंस में भी यूज़ करते हैं। डोपामिन फैसिलिटेटर होता है, एमेंटाडीन क्या है, डोपामिन फैसिलिटेटर होता है एमेंटाडीन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है isoniazid phenytoin interaction result in phenytoin toxicity is are result of. देखिए आइसोनियाजिड फेनिटोइन का इंटरेक्शन है जिससे क्या होता है, फेनिटोइन की टॉक्सिसिटी हो जाती है। तो ये देखिए कौन सी इंटरेक्शन है, देखिए interaction associated with distribution, absorption, metabolism, excretion. तो ये मेटाबॉलिज्म वाली इंटरेक्शन है, ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। देखिए आइसोनियाजिड क्या करेगी, फेनिटोइन का जो मेटाबॉलिज्म जो होता है ना उसको इनिबिट करा देगी, तो इससे क्या होगी, फेनिटोइन की टॉक्सिसिटी हो जाएगी। Okay, answer is option C.
ओके, देखिए इसमें यही लिखा हुआ है chloramphenicol, isoniazid, cimetidine, dicumarol, warfarin, ये सारी ड्रग क्या कराती है, फेनिटोइन का मेटाबॉलिज्म इनिबिट करा देती है और प्रेसिपिटेट करा देती है इसकी टॉक्सिसिटी को। ओके, फेनिटोइन जो होती है आपको पता है, जो एंटी एपिलेप्टिक ड्रग होती है ना, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग में फेनिटोइन आता है और फेनिटोइन के एडवर्स इफेक्ट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। छोटा सा मैंने वीडियो बना के दिया हुआ है आपको, गम हाइपरट्रोफी, हर्सुटिज्म वगैरह, फीटल हाइडेंटोइन सिंड्रोम, है ना। और फेनिटोइन का एक बात और देखिए, हाइडेंटोइन डेरिवेटिव होता है, हाइडेंटोइन, ठीक है, डाइफिनाइल हाइडेंटोइन, इसमें रिंग प्रेजेंट होते हैं, फाइव फाइव डाइफिनाइल हाइडेंटोइन होता है फेनिटोइन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which drug has high first pass effect. तो इनमें से कौन सी ड्रग है जिसका first pass effect, first pass metabolism high होता है? विरापामिल क्या है, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर दिया हुआ है, तो आपका आंसर तो ऑप्शन ए विरापामिल ही हो जाएगा। बाकी फेनिटोइन दिया है, डायसोपायरामाइड, देखिए डायसोपायरामाइड आपने कहाँ पढ़ा था, अभी मैंने आपको बताया क्लास वन ए एंटी अरिथमिक क्यूपीडी से बताई ना, क्लास वन ए जो एंटी अरिथमिक है, सोडियम चैनल ब्लॉकर है, क्विनिडीन, प्रोकेनामाइड, डाई आइसोपायरामाइड, वही डाइसोपायरामाइड है। अमियोडेरोन, अमियोडेरोन कहाँ बताई थी, amiodarone bretylium, ibutilide, dofetilide potassium channel blocker होते हैं जो क्लास थ्री एंटी अरिथमिक में आते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेंट्रली एक्टिंग एंटी हाइपरटेंसिव, देखिए सेंट्रली, सेंट्रल सिम्पैथोलिटिक पढ़ते हैं ना आप लोग, सेंट्रल सिम्पैथोलिटिक्स, तो उसमें आपकी कौन कौन सी ड्रग आती है, क्लोनिडीन आती है, मिथाइल डोपा आती है। तो सेंट्रली एक्टिंग एंटी हाइपरटेंसिव में आपका देखिए प्राजोसिन दिया, प्राजोसिन तो जो होता है सेलेक्टिव अल्फा वन ब्लॉकर होता है, ठीक है, सेलेक्टिव अल्फा वन ब्लॉकर में आपका प्राजोसिन, टीराजोसिन, डोक्साजो, डोक्साजोसिन, टेम्सुलोसिन सब वाली ड्रग आती है। अल्फा मिथाइल डोपा जो है आपका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। बाकी ग्वानिथिडीन दिया है जो क्या होता है, एड्रीनर्जिक न्यूरॉन ब्लॉकर होता है, ये जो ग्वानिथिडीन होता है। प्रोप्रानोलोल जो है नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर होता है, answer is option B. Next renal clearance depends on, तो रीनल क्लियरेंस किस पर डिपेंड करेगा, जीएफआर दिया है, glomerular filtration rate, tubular reabsorption, tubular secretion या ऑल, देखिए सारी चीज़ों पे ही डिपेंड करेगा। Answer is option D, all of the above. Okay, देखिए रीनल क्लियरेंस जो होता है मेनली डिपेंड करता है जीएफआर पे और tubular absorption and tubular secretion पे। ओके, अगर जीएफआर इंक्रीज होता है तो उससे क्लियरेंस भी इंक्रीज होगा, जीएफआर डिक्रीज होगा तो क्लियरेंस डिक्रीज होगा। अगर ट्यूबुलर सिक्रेशन जो है ये इंक्रीज होगा तो इससे क्लियरेंस इंक्रीज होगा, ट्यूबुलर सिक्रेशन के डिक्रीज होने से क्लियरेंस डिक्रीज हो जाएगा। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है anti thyroid drug decrease the synthesis of thyroxine. जो एंटी थायराइड ड्रग हैं तो ये क्या कराती है, थायरोक्सिन की सिंथेसिस को कम करा देती है। तो कैसे कराती है? ओके, जो एंटी थायराइड ड्रग में आपको पता है कौन कौन सी आती है, कौन कौन सी आती है बताइए। मैथिमाजोल होती है, कार्बिमाज, methimazole, carbimazole, propyl thiouracil. Okay, ये आपकी जो है एंटी थायराइड ड्रग है। देखिए destroying the cell in thyroid gland, interfering with the incorporation of iodide into thyroglobulin, तो ये आपका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। बाकी decrease the availability of amino acid या ऑल, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, देखिए therapeutic index is the ratio of. देखिए थेरेप्यूटिक इंडेक्स को हम टी आई एल ई से याद रखते हैं ना, therapeutic index is equal to क्या होता है, L D fifty by E D fifty, है ना, L D fifty by E D fifty, median lethal dose divide by median effective dose. तो अभी देखिए toxic dose and therapeutic dose का ही रेशो हो जाएगा, आंसर तो आपका ऑप्शन ए ही हो गया। ओके, थेरेप्यूटिक इंडेक्स का रेशो है toxic dose and therapeutic dose. Okay, और ये किसको इंडिकेट करता है, सेफ्टी को, ये क्वेश्चन भी आता है, ठीक है, सेफ्टी को इंडिकेट करता है therapeutic index. Next transport of drug against concentration gradient, ठीक है, तो देखिए ट्रांसपोर्ट ऑफ ड्रग है अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, तो जिस मतलब कि अगेंस्ट है मतलब कि जो है इसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट हो रही है और लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन में ट्रांसपोर्ट हो रहा है ना, तो जो ये आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट की बात हो रही है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट में जो ट्रांसपोर्ट होता है वो अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है, एनर्जी रिक्वायर्ड होती है इसमें और लोअर से हायर कंसंट्रेशन में इसमें ड्रग का ट्रांसपोर्ट होता है। पैसिव डिफ्यूजन में क्या होता है, इसमें होता है अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, मतलब कि हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ ट्रांसपोर्ट होता है, इसमें कोई एनर्जी रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड नहीं होती। ओके, तो ये एक्टिव ट्रांसपोर्ट हो गया। नेक्स्ट है oral anticoagulant act by antagonising the action of. देखिए ओरल एंटीकोएगुलेंट जैसे आपका वॉरफेरिन होता है, ओरल एंटीकोएगुलेंट होता है ना, तो किसको एंटागनाइज करके काम करते हैं, देखिए कैल्शियम, प्रोथ्रोम्बिन, फिब्रिनोजन, विटामिन के। तो विटामिन के जो होता है कोएगुलेशन में हेल्प करता है ना, तो इसी को एंटागनाइज करके ही काम करते हैं ओरल एंटीकोएगुलेंट। आंसर हो जाएगा आपका option D. Okay, next in India national malaria eradication programme was was launched in, ठीक है, तो नेशनल जो मलेरिया इरेडिकेशन प्रोग्राम है ये लॉन्च हुआ कब, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा 1958। Next name the metabolite of proguanil. Metabolite of proguanil is, देखिए प्रोग्वानिल जो होती है आपकी किस में आती है, एंटी मलेरियल ड्रग में आती है। ओके, बागोनाइट्स जो आते हैं ना उसमें आपका प्रोग्वानिल आता है, इसका मेटाबोलाइट होता है साइक्लोग्वानिल। ओके, तो ये आंसर हो गया ऑप्शन बी। प्रोग्वानिल क्या है, बाइगोनाइड डेरिवेटिव होता है। ओके, और ये कन्वर्ट होता है, इसका एक्टिव मेटाबोलाइट बनता है साइक्लोग्वानिल। और इसका जो एंटी मलेरियल एक्शन होता है वो कैसे होता है, ये इनहिबिट करता है किसको, पैरासाइट का डी एच एफ आर जो है डाईहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज एंजाइम जो होता है उसको इनहिबिट करा देता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्रोम्बोलिटिक एजेंट यूज्ड is.
देखिए थ्रोम्बोलिटिक को फिब्रिनोलिटिक भी बोलते हैं, फिब्रिनोलिटिक्स की भी बोलते हैं। तो ये क्या करते हैं, इन थ्रोम्बोलिटिक एजेंट कौन सा है बताना है। देखिए हिपैरिन तो है पेरेंटल एंटीकोएगुलेंट में आता है, वॉरफेरिन ओरल एंटीकोएगुलेंट्स में आता है, थ्रोम्बोलिटिक एजेंट्स में आपका एनेस्ट्रीप्लेज आ जाएगा आपका, ठीक है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। बाकी विटामिन के तो आपको पता है कोएगुलेशन में हेल्प करता है, दो सात नौ दस क्लोटिंग फैक्टर के एक्टिवेशन के लिए रिक्वायर्ड होता है। आंसर इज ऑप्शन सी। देखिए थ्रोम्बोलिटिक एजेंट्स क्या होते हैं, प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर होते हैं। तो क्या कराते हैं ये, जो इनएक्टिव जो आपका प्लाज्मिनोजन होता है, जाइमोजन प्लाज्मिनोजन को क्या करते हैं, एक्टिव प्लाज्मिन में कन्वर्ट कराते हैं। फिर एक्टिव प्लाज्मिन क्या करेगा, फर्दर जो फिब्रिन होता है उसको डिग्रेड करा देता है, ठीक है। तो ये आपका थ्रोम्बोलिटिक एजेंट्स का मतलब कैसे काम करते हैं, मैकेनिज्म है। नेक्स्ट है H I V infection can be clinically controlled with. तो एच I V infection के कंट्रोल के लिए कौन सी ड्रग देते हैं, साइटाराबिन, एसिक्लोविर, जिडोवुडिन या एमेंटाडीन। तो ये जिडोवुडिन होती है। Answer is option C. Next question है clonidine structurally is a dash derivative. तो क्लोनिडीन जो होता है ये इमिडाजोलिन डेरिवेटिव होता है। सेंट्रल सिंपैथोलिटिक्स में हमने देखा था क्लोनिडीन और मिथाइल डोपा दो ड्रग आती है, वही क्लोनिडीन है। तो ये इमिडाजोल, इसमें रिंग प्रेजेंट है, इमिडाजोलिन डेरिवेटिव होता है क्लोनिडीन। नेक्स्ट है one of the following drug is a alkylating agent identify. तो इनमें से कौन सा है जो एल्काइलेटिंग एजेंट से बताना है। एंटी कैंसर ड्रग के क्लासिफिकेशन सिंपल क्वेश्चन है। Cyclophosphamide, allopurinol, rifampicin, methotrexate. Cyclophosphamide आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। एलोप्यूरिनोल क्या होता है, ज़ैंथिन ऑक्सीडेज जो एंजाइम होता है उसको इनहिबिट कराता है। क्रोनिक गाउट में जो है ये एलोप्यूरिनोल ड्रग ऑफ चॉइस होता है क्रोनिक गाउट में। एक्यूट गाउट के लिए तो आपको पता है कोल्चिसिन देते हैं, क्रोनिक गाउट के लिए आपको एलोप्यूरिनोल आता है drug of choice. Okay, next आपका रिफाम्पिसिन दिया है और मिथोट्रिक्सेट दिया है। Okay, next question alkylating agents के थोड़े से लिखे हुए हैं इसमें, नाइट्रोजन मस्टर्ड्स में mechlorethamine, mustine HCl, cyclophosphamide, ifosfamide, chlorambucil, melphalan. Ethylene imines में थायोटिपा, अल्काइल सल्फोनेट्स में ब्यूसल्फन, नाइट्रोसो यूरियाज में कार्मस्टीन, लोमस्टीन, ट्रायजीन्स में डाकार्बाजिन। बाकी एंटी कैंसर ड्रग का क्लासिफिकेशन पूरा का पूरा आप रिवाइज कर लेना, कॉलेज की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट है parkinsonism is a common neurological movement disorder, both levodopa and carbidopa और यूज। ठीक है, पार्किंसंस में लीवोडोपा भी यूज करते हैं, कार्बिडोपा भी, इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो होता है कोकार्बिडोपा होता है। तो ये कार्बिडोपा को क्यों यूज करते हैं बताना है। देखिए कार्बिडोपा क्या करता है, क्या होता है, पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज जो आपका है ये पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है कार्बिडोपा। पेरिफेरी में जो लीवोडोपा का डिकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा और उससे डोपामिन अगर बन जाएगा तो उसको इनहिबिट कराता है। ठीक है, तो ये है आपका, देखिए it inhibit L aromatic amino acid decarboxylase को ये इनहिबिट करता है। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। देखिए it cross blood brain barrier को क्रॉस नहीं करता ये।
बाकी it inhibit MAO A, MAO A को इनहिबिट नहीं करता। माओ ए को कौन सी ड्रग इनहिबिट करती है? मोक्लोबिमाइड एंड क्लोरगाइलिन। किसमें आते हैं? एंटी डिप्रेसेंट ड्रग का क्लासिफिकेशन आप लोग पढ़ते हैं, उसमें रीमा से आप लोग ड्रग पढ़ते हैं, reversible inhibitor of MAO A, moclobemide and chlorgyline. तो किसमें आता है? ये एंटी डिप्रेसेंट्स के क्लासिफिकेशन में आता है। माओ बी इनहिबिटर में सिलिजिलिन मैंने आपको बताया, जो आप एंटी पार्किंसंस के क्लासिफिकेशन में पढ़ते हैं ना, तो आपका आंसर ऑप्शन ए हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोग देने वाले हैं कमेंट बॉक्स में। फिर which of the following anti seizure drug is also effective in treating trigeminal neuralgia. Anti seizure drug है मतलब कि एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है, कौन सी है जो ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया में देते हैं? प्रीमिडोन, टोपिरामेट, कार्बामाजिपिन या लेमोट्रिगिन। इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.